स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet है क्लास टेन के साइंस सब्जेक्ट की worksheet नंबर ट्वेल्व। तो बच्चों, worksheet शुरू करने से पहले मैं आपको एक बार और याद दिला दूं कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो आज की worksheet में हमें जानना है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। बच्चों, हमारे ज़िंदगी में भी दैनिक कार्यों के बीच कुछ ऐसी रासायनिक अभिक्रियाएं होती रहती हैं जिन्हें हम अपने नज़रों के सामने देखते हैं। आज उन्हीं चीज़ों को पहचानना है और यह भी जानना है कि रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती हैं और रासायनिक समीकरण क्या होता है। सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं कि ऐसे परिवर्तन जिनमें नए गुण वाले पदार्थों का निर्माण होता है रासायनिक अभिक्रिया का, कहते हैं। मतलब कि जब हमारे सामने कुछ इस तरह का परिवर्तन हो रहा हो जिसमें कि नए गुण वाले कोई पदार्थ बन रहे हों तो इस तरह के परिवर्तन को रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि आप फलों के रस के किण्वन से आप सिरका बनना या शराब बनना देखते हैं तो ये रासायनिक अभिक्रिया हो गया, नया पदार्थ बन रहा है, सिरका बन रहा है। जब हम आटा गूँथ कर रख देते हैं तो सुबह में वह फूल जाता है तो उसमें भी नया पदार्थ बना, उसकी गंध भी अलग हो जाती है, तो रासायनिक समीकरण हो रहा है। दूध में जब हम थोड़ी सी दही मिलाकर छोड़ देते हैं तो पूरा दूध दही में बदल जाता है, तो ये सभी रासायनिक अभिक्रिया के उदाहरण हैं। अब है कि ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में हिस्सा लेते हों उन्हें अभिकारक कहते हैं। मतलब कि अभिकारक किसे कहते हैं? तो जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में हिस्सा लेता है, जैसे आप यहाँ देखिए मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, यह रासायनिक अभिक्रिया में हिस्सा ले रहे हैं तो यह अभिकारक कहलाएंगे। और ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है उन्हें उत्पाद कहते हैं। तो मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन के रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? रासायनिक उत्पाद कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं लोहा और ऑक्सीजन जब मिलता है तो क्या बनता है? लौह ऑक्साइड, जंग लगता है, लोहे में जंग लगता है। तो वो लोहे का जंग लगना क्या है? जंग लगा हुआ लोहा उत्पाद है। और लोहा और ऑक्सीजन की जो अभिक्रिया है वह क्या है? वह रासायनिक समीकरण है, रासायनिक अभिक्रिया है। और लोहा और ऑक्सीजन अभिकारक हैं। तो हमने अभिकारक और उत्पाद समझ लिया। अब है दैनिक जीवन में रासायनिक अभिक्रियाएं क्या-क्या होती हैं। जैसे कि देखिए दहन, दहन क्या होता है? लकड़ी जो है ऑक्सीजन के साथ मिलकर जलती है और ये कार्बन डाइऑक्साइड बनाती है और इससे फ्लेम निकलता है, तो यह क्या है? दहन का उदाहरण है। लकड़ी फिर चारकोल में बदल जाता है, कोयले में बदल जाता है। उसके बाद जंग लगना, तो मैंने आपको बताया है कि लोहा जब ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो उसमें जंग लगता है, तो ये रासायनिक अभिक्रिया है।
हमारे शरीर के अंदर जो भोजन का पाचन होता है यह भी रासायनिक अभिक्रिया का फलस्वरूप होता है। इसमें एच सी एल अम्ल होता है हमारे आमाशय में, जो कि भोजन में मिलकर उसका पाचन शुरू करता है। उसके बाद प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण भी आप देखते हैं कि वातावरण से सी ओ टू लेकर इधर ऑक्सीजन छोड़ा जाता है और सूर्य के प्रकाश में ये अभिक्रिया होती है, तो यह भी रासायनिक अभिक्रिया है। और उसके बाद बैटरी, बैटरी में जो कुछ रासायनिक तत्व भरे होते हैं उनके फलस्वरूप हमको बिजली प्राप्त होती है, तो यह भी रासायनिक अभिक्रिया है। और किण्वन अभिक्रिया, किण्वन अभिक्रिया फलों के रस से या फिर कुछ गन्ने के रस से भी शराब और सिरका बनाया जाता है, तो यह किण्वन अभिक्रिया है। और हाथ की धुलाई भी रासायनिक अभिक्रिया है, क्योंकि इसमें साबुन जो है वह पानी के साथ मिलकर फेन उत्पन्न करता है। और बेकिंग जो हम लोग ब्रेड वगैरह जो खाते हैं तो इसमें भी आटे के साथ रासायनिक अभिक्रिया होती है। तो ये सभी कुछ दैनिक जीवन में होने वाली रासायनिक अभिक्रियाएं हैं जिन्हें कि जो कि हमारे नज़रों के सामने होती हैं। अब है कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रेक्षण, मतलब कैसे हम समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, इसकी जांच। तो सबसे पहली बात है कि जो रासायनिक अभिक्रिया होती है उसकी अवस्था में परिवर्तन होती है और रंग में भी परिवर्तन होता है, तापमान में परिवर्तन होता है और गैस का उत्सर्जन भी होता है, मतलब उससे गैसें भी निकलती हैं, यह निश्चित है। और यहाँ अब कुछ रासायनिक परिवर्तन दिए गए हैं, तो आप यहाँ देखिए कि रासायनिक परिवर्तन में शब्द समीकरण सबसे पहले है मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन और मैग्ने ये मिलकर बनाते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो इसको एल एच एस बोला जाता है। एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड, बाईं बाएं हाथ की तरफ वाले, और ये R H S right hand side मतलब दाहिने हाथ वाले, दाहिने हाथ की तरफ वाले। तो ये जो हैं बाएं हाथ की तरफ जो हैं ये हैं अभिकारक और दाहिने हाथ की तरफ जो हैं ये हैं उत्पाद, मतलब कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन अभिकारक हैं और मैग्नीशियम ऑक्साइड उत्पाद है। रासायनिक अभिक्रिया का फलस्वरूप बना हुआ सामान है जिसे हम लोग उत्पाद कहते हैं। अब इसी को हम लोग, ये शब्द समीकरण था, शब्द के रूप में लिखा हुआ था। अब रासायनिक समीकरण मतलब कि इनको हम लोग संकेतों के रूप में लिखते हैं, तो टू एम जी मतलब मैग्नीशियम के दो अणु मिलकर ऑक्सीजन के एक अणु के साथ टू एम जी ओ मतलब कि मैग्नीशियम ऑक्साइड के दो अणु बनाते हैं। तो यहाँ देखिए एल एच एस और ये R H S right hand side हो गया, ये अभिकारक है, और सॉरी लेफ्ट हैंड साइड अभिकारक है और राइट हैंड साइड उत्पादक है, उत्पाद है। अब है रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण क्या क्या होता है? रासायनिक अभिक्रिया रासायनिक समीकरण द्वारा निरूपित की जाती है, मतलब कि रासायनिक अभिक्रिया जो होती है उसको रासायनिक अभिकरण द्वारा हम लोग रासायनिक समीकरण द्वारा दर्शाते हैं। जैसे देखिए ये रासायनिक समीकरण लिखकर हम बता रहे हैं कि कैसे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन मिलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। और उसके बाद रासायनिक समीकरण में तत्वों के प्रतीक या अभिकारक और उत्पादों के रासायनिक सूत्र उनकी भौतिक अवस्था के साथ लिखे जाते हैं। यहाँ क्या है, ये तत्व है और ये इसका, इन सब का रासायनिक सूत्र है, तो इसको इनके भौतिक अवस्था के साथ मतलब कितने मिलते हैं, तो यहाँ स्पष्ट लिखा हुआ है टू एम जी, टू एम जी का मतलब हुआ कि दो मैग्नीशियम के दो अणु मिलते हैं और यहाँ ओ टू मतलब ऑक्सीजन के एक अणु, तो मैग्नीशियम के दो अणु मिलकर ऑक्सीजन के एक अणु के साथ मैग्नीशियम के दो, दो मैग्नीशियम ऑक्साइड के अणु बनाते हैं। रासायनिक सूत्र उनकी भौतिक अवस्था के साथ लिखे जाते हैं, भौतिक अवस्था मतलब संख्या वगैरह। और रासायनिक अभिक्रिया में आवश्यक परिस्थितियां जैसे ताप, दाब, उत्प्रेरक आदि को तीर के निशान के ऊपर या नीचे दर्शाया जाता है। तो देखिए यहाँ तीर का निशान दिया गया है, तो इसमें आवश्यक परिस्थितियाँ मतलब कि जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसमें हम लोग जो बीच में तीर का निशान दिया रहता है तो उसमें सूर्य का प्रकाश लिखते हैं। तो इस तरह की बात को यहाँ लिखा जाता है। जैसे उदाहरण दिया गया है कि मैग्नीशियम वायु में जलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है, मैग्नीशियम वायु में हवा में जलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। तो इसको रासायनिक अभिक्रिया के रूप में हम लोग इस प्रकार लिखते हैं। अब कुछ प्रश्न हैं यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ एक से पाँच प्रश्न दिए गए हैं, तो इन प्रश्नों के हम उत्तर करते हैं। प्रश्न एक, हम कैसे कह सकते हैं कि किसी परिवर्तन में रासायनिक अभिक्रिया हुई है या नहीं? तो इसका उत्तर है, यदि किसी वस्तु की अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, तापमान में परिवर्तन और गैसों का उत्सर्जन इत्यादि दिखे तो हम कह सकते हैं कि उसमें रासायनिक अभिक्रिया हुई है या नहीं। उसके बाद प्रश्न दो है कि निम्नलिखित क्रियाओं में से रासायनिक परिवर्तनों को छांट कर लिखिए। तो उसमें दो क्रियाएं थी जो कि रासायनिक परिवर्तन हो रही थी। पहली है क प्रकाश संश्लेषण और घ है दूध से दही का बनना। और उसके बाद प्रश्न तीन है कि दी गई रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक एवं उत्पाद लिखिए। तो पहली रासायनिक अभिक्रिया कैल्शियम कार्बोनेट मतलब कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के मिलने से कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। और दूसरा है मीथेन प्लस ऑक्सीजन के मिलने से कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है। तो इसमें कौन अभिकारक है और कौन उत्पादक है इसको लिखना है। तो इसका उत्तर है कैल्शियम कार्बोनेट उत्पाद है, जबकि calcium oxide plus carbon dioxide रासायनिक अभिक्रिया है, और मीथेन प्लस ऑक्सीजन अभिकारक है और कार्बन डाइऑक्साइड और जल उत्पाद है। उसका प्रश्न चार है कि उदाहरण दीजिए रासायनिक अभिक्रिया जिससे गैस उत्सर्जित होती है। तो प्रकाश संश्लेषण, इसमें क्या होता है कि सी ओ टू लिया जाता है और ओ टू निकलता है, तो यह एक गैस उत्सर्जन का बहुत ही अच्छा उदाहरण है। उसके बाद रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ के रंग में परिवर्तन होता है, किण्वन अभिक्रिया आप देख सकते हैं उससे पदार्थ के रंग में परिवर्तन हो जाता है। और रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ताप में परिवर्तन होता है तो दहन, दहन से भी ताप में परिवर्तन होता है। उसके बाद प्रश्न पाँच है कि अंजलि की मम्मी गर्मी में गूंथा आटा फ्रिज के बाहर रखकर भूल गई, सुबह देखने पर आटे में कुछ परिवर्तन दिखाई दिया, यह भौतिक परिवर्तन है या रासायनिक? तो यह रासायनिक परिवर्तन है। साथ ही साथ भौतिक परिवर्तन भी होता है, आटा फूल जाता है, उसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, तो ये सब रासायनिक परिवर्तन के भी लक्षण हैं, इसलिए यह रासायनिक परिवर्तन होगा। तो बच्चों ये थी आपकी आज की साइंस की worksheet और ये worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.